हेलो एवरीवन स्वागत है आपका अपने चैनल ट्रपिन बेथनोज में और आज मैं आया हूँ दिल्ली यहाँ पर हम कई सारी प्लेसेस को विजिट करेंगे पाँ आपो नहाँ पर हम कमेल्च आप स्वाज़ा पर हम करी झाने चैनल देख्गे कर बादे है एक स्थाु आपा एपने पाप siि एक हो बेहि स nih, पイंदियत है आप यह करा वाल, आपीधाzogen, पर एल, रापका प्रुट आपका इढ़ाखंः तो यह है लोटर स्टैंपल जैसा कि आप देख रहा है कि कमल मंदर के नाम से जाना जाता है और कमल की प्रकरठी का बना हुआ है तो यहाँ पर घाँ आता है कि यहाँ सारे धर्मों को एक ही मानके यहाँ पर आत्रा करते हैं यहां की यही बिसिस्ता है, तो चलिए कमल मंदर को आम देखने के लिए चलते हैं, काफी सुन्दर यहां पर दरश्च आपको नजर आते हैं, काफी यहां पर आट से दसरार परियाटक बेली घुमने भी आते हैं दिल्ली के नहरू प्लेस में इस्थित लोटस टेंपल एक बहाई उपासना मंदर है, जहां ना कोई मूर्ती है और ना ही किसी प्रकार की पूजा पाट करने ही जाती है, लोग यहां पर आते हैं सांती और सुपून का अनुप करने के लिए, इसका निर्मार उन्यों सुच्छ सुपून मंदर को समर्पित एक परिस्द मंदर है, जिसे हरे राम, हरे कर्शन मंदर के रूप में भी जाना जाता है, आपको बता दें इस मंदर के स्थापना 1998 में की गई थी और यह बिलकुल लोटस टेंपर्स के पास नजदीग ही में इस्तित है इसले स्थापने सुच्तिर के आपको बढ़ बता है, एक हूज है, एक हमें इस्तित कर्टन आपको बता देंगे, च needs to be a ब compliqué, किर वे एक परोषो्स के पासरा देंग के एक प्पपपपना लोगत हें है अज़ मैं आया हूं जो कि दिल्ली में लोकेटिड़ हैं और काफी बड़ा एक रुड़ा है यहां पर आफे काफी स्पून के पल महसूस का सकते हैं तो चलिए चलते हैं गुरुद्वारा पंगला साहिब के अंदर से देखने के लिए और हम आसपास के नजारे भी देखेंगे अजारे पंगला से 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 देखेंगे तो जनतीर जिपावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा झाल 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 तो अब मैं हूँ कुतंबिनार जो की दिल्ली में लोकेटेड़ है आप सभी लोग जासे जानते हैं कि कुतंबिनार कुतो विदिन एवक ने लेवन फुकित्री में बनाया था तो चलिए इसको निहारने के लिए चलते हैं जानते हैं कुतंबिनार के लिए जानते हैं कुतंबिनार काफी पुराना पुरूमेंट है या देली में और ये पांच मंजला इमारत है जिसमें से आपको ये जाशायत मता होगा दिली तीन जो पहली मंजले वो करते हो अगर आप बैक सिलिकें से जो चरते हो तो आज जो विश्वे पुर्पिल हो सकती है आरें पिलर काफी पुराना मॉनुमेंट है जो इको तो मिनार के ठीक पास नहीं करते हैं अगरें प्सक्राइब जो थे तुमिनार के अंदर आपने कई सारी प्लेष्ट दूबियोंगी लेकिन जैसे कि स्टॉरिकल प्लेष्ट होती हैं काफी सुंदर और फोटोग्राफी ले लेक जगे तो आपको खोतम नराज कभी वी नराज निकरेगी कर दो कर दो कि आपका उग्रिशन की बावली में तो चलिए चलते अब मेरे दोस्त इसके बारे में बताएंगे कि इसकी क्या कहानी है बड़े भाई आईए इधर आईए इधर फ्रेम में बताएंगे आप देख सकते उसका अंडरग्राउंड सचर यह बावली टेक्शनी फेमस है आपके के समय में क्या होता था मांसुन अगर नहीं आ रहा है और मौसम की परवर्तन के करण पानी की कमी हो जाते हैं उसको ध्यान पर रखते हुए इसको अडरग्राउंड जल संद्राण यह बनाया गया है और इसका स्क्षर आपका ध्यान से देख हुए तो इसमें दोनों आस्मा अगर आप देखोगे तो इसके बहुं की चोणा एक लिए अगर में भात परूँ नौट से सौट की बीस का डिस्टैंस सिस्टी मीटर है और अगर आप इसके वेस्ट में जाओगे तो वेस्ट में इसमें आपर क्या है कि इसके चार प्रवेश दुहार है जो कि एक देना जाए तो यह मॉनुमेंट सबस्यादा फेमा से दीडी के जीरस में और आप चाहें तो यहां पर आए हम में आचुका हूँ हमायू का मखर हुआ और खुमायू के मखरह के वारे में ऐसा कहा जाता है इसकी जो उचाई ऐलग वक एक्सों बीस मीटर है कि चभुतर रिश से पूरा अलग वक है और इस हुमायू की मखरह में क्या था कि सोका गरस बिद्वा जो हमीदा वेगन्ती उन्होंने बादशाह हुमायू के लिए मकवर बनाया था इस मुगल परिवार की 100 से अधिक कबरे जो हैं इसके अंदर प्रिजेंट हैं और साथी साथ कहा रहा है कि लाल अत्थर तत्र सफेद संग मरमर का प्रियोग इनकी अधिक मातरा में किया गया है तो चलिए चलते हम हु झाल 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 तो दोस्तों आम मैं आया हूँ चंतर मंतर जोकी दिल्ली में लोकेटेड़ है और इसको आप जैसिंग दिरती है यह बनायता है ने की जैसिंग टून है इसका निर्माड किया था तो चलिए चलते हैं जंतर मंतर को देखने के लिए एक काफी खुबसूरत तरीके से डिजाइन किया गया है और कुछ अलगी टाइप ऐस का स्ट्रॉक्चर है तो चलिए चलते हैं इस जंतर मंतर में तीन प्रकार के एंतर मौजूद हैं समुराट एंतर मिश्र एंतर और राम एंतर यह सूर की साहता सिपत और ग्रहों की इस्तिति की जानकारी भी देते हैं साथी साथ छोटे और सबसे बड़े दिन की भी जानकारी एक प्रदान करते हैं तो यही मेंकार अर्था जंतर मंतर का दिन्मार्ट समय और अंतरिच की अध्यान के लिए ही करवाया गया था और यहें दुनिया की सबसे बड़ी पत्तर की सूरे गड़ी भी कहलाती है तो अब हम आ चुके हैं रेड फोर्ट में और रेड फोर्ट में जब आप एंटर करेंगे तो आपको सुंदर सा मार्केट नजर आएगा जिसके काफी प्रकार की आपको सामान भी मिलेंगे और काफी सुंदरता और भविपूरा आपको यह दिखाई देगा रेड फोर्ट में आप आसानी से पहुँच सकते हैं जैसे ही आप चान्नी चौक मेट्रो स्टिशन पर पहुचेंगे तो चान्नी चौक के यह बिलकुल करीब है और हासे यह सीधा आपको रस्ता मिल जाता है रेड फोर्ट तक पहुचने के लिए रेड फोर्ट के अंदर आपको देखने के लिए कई सारी चीज़ें मिल जाएंगे जैसे की लाहोरी गेट, तिली गेट, मुम्ताज महल, खास महल, रंग महल, हीरा महल, मौती मस्जिद, दीवाने खास, हमाम यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर आसानी से देखने को मिल ज किली में आप घुम घुम के ठक जाएंगे लेकिन आपकी प्लेसेश खतम नहीं होंगी, आप यहाँ के प्लेसेश के साथ साथ यहाँ के मार्केट से आप शॉपिंग भी कर सकते हैं और यहां का फूड को भी इंज्वाइब कर सकते हैं यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शियर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस जलूर करें जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफेकिशन जल्द से जल्द मिल जाए तो मिलते हैं अगली वीडियो में